गर्मियों में शाम के टाइम में जब कुछ ठंडा ठंडा टेस्टी सा खाने पीने का मन करे तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और इस रेसिपी को बहुत ही आसानी से आप घर में बना भी सकते हैं। बिल्कुल मार्केट जैसी ये बन के तैयार भी होती है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मैंगो फालूदा, जो बहुत ही मज़े के बन के तैयार होंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक टेबल स्पून ले लिया है सब्जा सीड, जो बिल्कुल चिया सीड जैसा दिखता है। लेकिन सब्जा सीड जो है गर्मी के दिनों में पेट को ठंडा रखता है मतलब बॉडी को ठंडक देता है। तो सब्जा सीड बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो एक टेबल टेबल स्पून सब्जा सीड को मैंने पाँच टेबल स्पून पानी में सोक कर लिया है करीब दस मिनट के लिए। और ये देखिए ये फूल के कितना आ, कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में तैयार हुआ है और इसका कलर भी देख रहे हैं चेंज हो गया बिल्कुल। तो दस मिनट इसे आपको पानी में सोक करना है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे ले लिए हैं करीब सात से आठ बादाम और सात से आठ काजू। यहाँ पे आप पिस्ता या बाकी ड्राई फ्रूट्स जैसे कि किशमिश वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ बादाम और काजू लिए हैं और बादाम और काजू को हमें बारीक बारीक चॉप कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए काजू और बादाम को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं दो मैंगो, जिसके हमें पल्प निकाल लेने हैं। क्योंकि हम मैंगो फालूदा बना रहे हैं इसलिए मैंगो का यूज़ करना तो इसमें बिल्कुल नेसेसरी है। तो यहाँ पे दो मैंगो के मैं पल्प निकाल ले रही हूँ। और यहाँ पे मैंगो आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके एरिया में मिल रहा हो। बस एक चीज़ का ध्यान रखें कि मैंगो जो भी यूज़ करें उसका, उसमें कलर अच्छा होना चाहिए। तो मैंगो फालूदा देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने मैंगो का पल्प निकाल लिया है और अब इसकी हमें बना लेनी है प्योरी। तो एकदम फ़ाइन प्योरी इसकी तैयार करनी है हमें। और दूध वगैरह, शुगर वगैरह मैं कुछ भी नहीं यूज़ करूँगी इस प्योरी में। आप चाहें तो आपका अगर आम थोड़ा सा खट्टा है तो उसमें थोड़ा सा शुगर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने थोड़े से मीठे आम लिए हैं, मतलब थोड़े से क्या अच्छे मीठे आम हैं, तो मैं इसमें शुगर नहीं यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पे आपको अगर इसे थोड़ा सा थिन बनाना है, यानी थोड़ा सा पतला बनाना है, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। पर यहाँ पे मैंने दूध वगैरह ना ऐड करके सिर्फ मैंगो से मैंगो पल्प तैयार किए हैं। और अब falooda बनाने के लिए सबसे आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो है ये फालूदा की सेवैयाँ। सबसे ज़्यादा टिपिकल होता है फालूदा की सेवैयाँ बनाना, जो मुझे तो लगता ही है, आपको भी ज़रूर लगता होगा। तो यहाँ पे फालूदा की सेवैयाँ अगर आपको आपको भी मेरी तरह बनाना टिपिकल लगता है, तो यहाँ पे मैंने जो नॉर्मल सेवैयाँ आती है ना बैम्बिनो वाली, वो मैंने ले ली है और उसी से मैं ये फालूदा तैयार करूँगी। तो मैंने पैन में पानी बॉयल होने को रख दिया है, उसमें डाल दे रही हूँ करीब दो टेबल स्पून जितना शुगर और उसमें ये बैम्बिनो वाली जो सेवैयाँ है वो डाल देंगे, जिससे हम नमकीन सेवैयाँ या मीठी सेवैयाँ बनाते हैं ना, बस उसी का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे। और ये वाइट वाली सेवैयाँ आपको लेनी है, आपको ब्राउन वाली नहीं लेनी है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इसको करीब एक से दो मिनट तक, यानी थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक इसे बॉईल करेंगे इस शुगर वाले पानी में। तो ये देखिए ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। बस इस कंडीशन में इसे एक स्ट्रेनर से छान लेंगे।
ताकि सारा पानी अलग हो जाए और हमारी ये फालूदा सेवई बनके बिल्कुल तैयार है। तो देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना। कोई भी मशीन का यूज़ नहीं हुआ है, ना ही आपको कोई इसके लिए बैटर बनाना पड़ा। तो बहुत ही आसानी से आप falooda इस तरह से घर में बना सकते हैं। तो चलिए अब falooda को ग्लास में असेंबल कर लेते हैं, यानी कि falooda की प्रेजेंटेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ग्लास में सबसे पहले मैं दो चम्मच डाल दे रही हूँ सब्जा सीड के। और अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ करीब दो से तीन बड़े चम्मच रोज़ सिरप। आप यहाँ पे किसी भी कंपनी का रोज़ सिरप यूज़ कर सकते हैं या फिर रूह अफ़ज़ा ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे एक से डेढ़ बड़े चम्मच मैंने फालूदा सिवैयाँ ऐड कर दी हैं। और अब ऊपर से मैं ऐड कर रही हूँ मैंगो प्योरी, जो हमने मैंगो की प्योरी बना के रखी थी उसे ऐड कर देना है। अब इसके ऊपर डाल देंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और उसके ऊपर डालेंगे एक स्कूप वनीला आइसक्रीम। तो आप यहाँ पे दो स्कूप वनीला आइसक्रीम भी ऐड कर सकते हैं या आपके पास रबड़ी हो तो रबड़ी ऐड कर सकते हैं। और फिर से उसके ऊपर से मैंगो प्यूरी की एक लेयर मैंने डाल दी है और उसके ऊपर ऐड कर दिया है दो स्कूप वनीला आइसक्रीम का। और यहाँ पे मैं गार्निश कर रही हूँ उसे थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी के साथ। ऊपर से एक चेरी लगा दी है, एकदम मार्केट स्टाइल मज़ेदार सी हमारी Mango falooda बनके तैयार है। लग रही है ना ये बिल्कुल मार्केट जैसी। तो मैंने यहाँ पे Mango falooda बना के तैयार कर लिए हैं। आपको अगली कौन सी रेसिपी देखनी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ उसे लाइक किया करें, शेयर किया करें। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग के प्यारे प्यारे से कमेंट्स पढ़ती हूँ और आप लोग मेरी रेसिपी को लाइक करते हैं तो। तो चलिए यहाँ पे मेरे यहाँ शाम को सबने, सब इसी का इंतज़ार कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने Mango falooda दो ही ग्लास बनाए हैं क्योंकि ये काफ़ी हैवी है और ग्लास भी मेरी बड़ी है। तो इन गर्मी की छुट्टियों में बच्चों को जब कुछ स्पेशल खाने पीने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.